Hello friends, Meenus recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे ओल या जिमीकंद की सब्जी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि मैं कोई भी न्यू रेसिपी डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। ओल या जिमीकंद की सब्जी बनाने के लिए ये ओल को मैंने अच्छे से धो के और मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे हम बॉईल करेंगे। एक सीटी कुकर में लगाना है, बस उतना ही देर हमें बॉईल करना है। अगर आपको ये साइज़ बड़ा लगे उसके बाद आप छोटा कर लेना, लेकिन अभी पहले मोटा-मोटा टुकड़ा ही काटना है इसका। काला सरसों एक चम्मच, दो चम्मच पीली वाली सरसों, दो मीडियम साइज़ के प्याज, आठ से दस लहसुन की कलियां, नमक स्वाद अनुसार, तेल, सरसों का तेल इसमें सही रहेगा, आप सरसों के तेल में इसे बनाएं। नींबू, एक नींबू का रस ले लिया है। मसाला पाउडर में हमें चाहिए धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर एक एक चम्मच, और एक सूखी लाल मिर्च। मिर्ची का टेस्ट जो है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप दो ले सकते हैं, कम खाते हैं तो एक लें। अब सबसे पहले हम ओल को कुकर में डालेंगे। ये मैंने एक किलो ओल लिया है। एक किलो ओल को अच्छे से धो के और काटने पे वो 700 ग्राम के करीब, 600 से 700 ग्राम के करीब निकलता है, क्योंकि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी भी होती है, तो अच्छे से धोना है इसे। और पानी हमें उतना ही लेना है जितना में ये ओल डूब जाए अंदर की तरफ, और इसे एक सीटी लगाना है। कुकर को बंद करके और गैस पे चढ़ा के एक सीटी लगाना है। तब तक हम मसाले की तैयारी करते हैं। काली और पीली सरसों को और लहसुन को एक साथ हमें ब्लेंडर में पीस लेना है। ये देखिए, ये ओल जो है वो उबल गया। आप एक सीटी से ज़्यादा नहीं लगाएं और तुरंत सीटी निकाल दें, नहीं तो सारा ओल जो है ना वो टूट जाएगा। और इस पे हम हल्का सा धनिया पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर छिड़क के और नमक टेस्ट के हिसाब से। उबलने के बाद ये बहुत सॉफ्ट हो जाता है, तो आप इसे ध्यान से मिक्स करें।
और नहीं तो आप इसको ऐसे फैला के और उसके ऊपर भी छिड़क सकते हैं। इसे मोटे टुकड़ों में ही काटिएगा, वरना ये पूरा गल जाएगा। और इसे अच्छे से मिक्स कर दें, ज़्यादा फोर्सली ना मिक्स करें। अब हम इसको फ्राई करते हैं। कढ़ाई लेंगे और तेल को खूब अच्छे से गर्म करेंगे। और फिर ये जो ओल हमने उबाल के रखा है उसको एक एक करके, जब तेल गर्म हो जाए तो एक एक करके डालेंगे और ध्यान से, जिससे कि ये टूटे नहीं। और इसे दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेना है और ध्यान से पलटिएगा, ये टूटना नहीं चाहिए क्योंकि ये उबला हुआ है तो टूट भी सकता है। ये देखिए, ये एक तरफ से अच्छे से लाल हो गया है। अब हम इसको पलट देते हैं और फिर दूसरी तरफ से भी अच्छे से लाल कर लेंगे। ये दूसरी तरफ से भी फ्राई हो गया। अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए फ्राई हो गया। ऐसे ही हम जितने भी ओल है वो हम फ्राई कर लेंगे। ये सारे ओल फ्राई हो गए हैं। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। तो कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल गर्म करेंगे। तेल को गर्म होने देंगे अच्छे से। तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें खड़े मसाले जो हैं, एक मिर्ची और आधा चम्मच सरसों डाल देंगे। और जब सरसों चटक जाए फिर उसमें हम दो मीडियम साइज़ के प्याज अच्छे से पतले पतले काट लेने हैं, वो डालने हैं।
और प्याज को लाल होने देना है। इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देते हैं जिससे कि प्याज जल्दी लाल हो जाए। नमक फ्राई करने में भी डाला हुआ है, इसलिए आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। और प्याज को अच्छे से भूनते हैं, एकदम लाल हो जाएगा उतनी देर हमें भूनना है इसे। प्याज अच्छे से लाल हो गया। अब जो हमने ये काली सरसों, पीली सरसों और लहसुन, इसका जो पेस्ट तैयार किया है वो डाल देंगे इसमें। और दो मिनट भुनेंगे पहले। दो मिनट भूनने के बाद आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। और अब मसाले को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसमें से तेल ना छोड़ दे। अब मसाला आप चलाते भून हुए भूनिएगा जिससे कि ये तले में पकड़े नहीं। ये देखिए ये मसाला हो गया, ये तेल छोड़ने लगा है और चिपकने भी लगा है बर्तन में। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप जितना भी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से डालें। अब हम इसे ढक के खौलने देते हैं। ये जब खौलने लगेगा तब हम इसमें ओल डालेंगे। ये अच्छे से खौल जाएगा तब डालेंगे, क्योंकि ओल डालने के बाद हमें तुरंत गैस को बंद कर देना है। तो पहले इसे हम खौलने देते हैं। ये देखिए मसाला खौलने लगा। अब हम इसमें जो हमने ओल फ्राई करके रख रखा है उसको डालेंगे।
थोड़ा सा धनिया पत्ता, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना नहीं, क्यों एक, एक से दो मिनट इसे पकाएंगे। दो मिनट खौलाने के बाद अब हम इसमें नींबू का रस डाल देते हैं। नींबू का रस सबसे लास्ट में डालना है और नींबू का रस डाल के गैस को बंद कर देना है। नींबू का रस इसलिए लास्ट में डालना है क्योंकि जो खट्टा है वो फिर, नींबू का खट्टापन जो है वो फिर सब्जी अगर कच्ची है थोड़ी सी भी तो वो पकने नहीं देगी, तो इसीलिए सबसे लास्ट में डाल के आप गैस को बंद कर दें। ये सब्जी तैयार हो गई है। अब हम इसे खाने के लिए दे सकते हैं। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं।